इस बार आम आदमी पार्टी कोई करेगी नया चमत्कार? तो झबरेड़ा विधानसभा सीट में कौन से मुद्दे हैं? पूरे गांव का हाल बेहाल, सड़कों की हालत मैंने देखी तो मेरी तो खुद कमर घुस गई साहब।
आपने कौन सा ऐसा काम किया है झबरेड़ा में जो पहले से नहीं था और आपने कर दिया हो?
तक यहाँ पे एक हॉस्पिटल बना है, इतनी बड़ी जनसंख्या हो गई झबरेड़ा की, आज तक हॉस्पिटल नहीं बना।
नीचा तबका है उसके बारे में कोई सरकार नहीं सोच रही है।
के पैसे को तो एक रुपए का ब्याज नहीं मिलता, दम देसी चौदह दिन का तो कहाँ बात कर रहे हैं आप, वो छह महीने में मिल जाए वही बढ़िया बात है।
गारंटी ले रहे हैं चौदह दिन के भीतर, लेकिन यहाँ तो ये कह रहे हैं कि चौदह महीनों से दो दो साल का बकाया।
सिवा झूठ के कुछ नहीं है। नारायण दत्त तिवारी के टाइम में यहाँ से विकास हुआ, उसके बाद में कोई विकास नहीं हुआ। दोनों पार्टी झूठ बोलती है यहाँ से।
नमस्कार, आप देख रहे हैं kissa kursi ka। आज kissa kursi ka विधानसभा है झबरेड़ा और झबरेड़ा की जनता इस वक्त हमारे साथ है और जनता के साथ जनप्रतिनिधि जो चुनावी रण में ताल ठोक रहे हैं। सबसे पहले आप सभी का स्वागत है आज kissa kursi में और सीधे तौर पर बात होगी आज झबरेड़ा की विधानसभा सीट की। झबरेड़ा की विधानसभा सीट जहां पर इस वक्त बीजेपी का कब्जा है और बीजेपी यहां से चुनाव जीती थी, विधायक बने थे देशराज कर्णवाल। लेकिन इस सीट का एक अलग इतिहास भी है और दिलचस्प इतिहास भी। इस सीट का इतिहास यहां पर बीएसपी की भी अच्छी खासी पकड़ रही है। लेकिन क्या इस बार आम आदमी पार्टी कोई करेगी नया चमत्कार? आपको बताएं, आज हमारे साथ जो मेहमान जुड़ रहे हैं उनसे आपको रूबरू करवा देते हैं। बीजेपी की तरफ से खुद विधायक प्रतिनिधि अनीस गौड़ इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, तालियों के साथ इनका स्वागत करिए। साथ ही साथ आपको बताएं कि हमारे साथ मोहम्मद उस्मान मौजूद हैं जो कि बीएसपी का पक्ष रखेंगे कि बीएसपी यहां पर कितनी मजबूत है उसका भी आकलन करेंगे। साथ ही शलभ कुमार हमारे साथ जुड़े हैं जो कि आम आदमी पार्टी के चेहरे हैं यहां पर और दावेदार भी हैं इस सीट पर। सबसे पहले बात झबरेड़ा की, तो झबरेड़ा विधानसभा सीट में कौन से मुद्दे हैं, जनता के बीच भी जाएंगे, लेकिन शुरुआत करेंगे विधायक प्रतिनिधि से। तो देशराज जी यहां से विधायक रहे, आपसे जानना चाहेंगे गौड़ साहब कि आखिरकार क्या एक बार फिर से चुनाव जीतेगी या फिर नहीं? लेकिन उस पहले विधायक जी के नाम जरा तीन उपलब्धि जनता को बताइए, क्या किया आपके विधायक ने?
बहुत बहुत धन्यवाद पहले तो आपका, और मैं तमाम जनता का आभार व्यक्त करना चाहता हूं। जिस प्रकार 2017 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी पर जनता ने विश्वास व्यक्त किया, जिस आशा और अपेक्षा से जनता ने विधायक जी पर विश्वास किया, मैं आभार व्यक्त करना चाहता हूं सम्मानित विधायक जी का भी। उसी आशा और अपेक्षा के अनुसार क्षेत्र में उन्होंने विकास का मुद्दा रहा हो उसे प्रमुखता से हासिल किया। जहाँ बच्चों के भविष्य की बात हो, विधायिका की बात हो, वो हर कार्य जो एक विधायक कर
नहीं नहीं, मैं तो सिर्फ तीन उपलब्धि जानना चाह रहा हूं आपसे कि वो तीन उपलब्धि जो विधायक जी के नाम है, ताकि मैं जनता से पूछ सकूं कि वो तीन उपलब्धि उनके नाम है या फिर नहीं है, क्योंकि ये कार्यक्रम जो है वो जनता का है, तो इसलिए जरा तीन उपलब्धि बताइए विधायक जी, तीन उपलब्धि।
पहली उपलब्धि तो यही है कि जो सड़कों की आवश्यकता थी,
सड़कों की आवश्यकता,
वो सारी सड़कें अगर मैं गिनाने लगूं, चाहे वो आसफ नगर इकबालपुर हो, चाहे पुहाने से लेकर गुरुकुल तक हो, चाहे वो मंगलौर से लेकर देवबंद का रोड हो, आंतरिक सड़कें हो या कुछ हो, सड़कों का जाल उन्होंने बिछाया है।
अच्छा, मक्खन की तरह सड़कें थी तभी मेरी कमर भी दर्द हो गई आते आते साहब। पूरे गांव का हाल बेहाल, सड़कों का, सड़कों की हालत मैंने देखी तो मेरी तो खुद कमर घुस गई साहब।
ये जो विधानसभा थी 2017 से पहले यहाँ पर बहुजन समाज पार्टी के विधायक थे, उससे उनके कार्यकाल में एक भी सड़क यहाँ नहीं बन पाई थी।
अच्छा, हरिदास जी सड़क नहीं बनवा पाए थे। अच्छा चलिए, आपने सड़क बनवाई जिस सड़क का हाल मैं खुद देख कर आया हूं, लेकिन आगे दो उपलब्धि।
नहीं, उपलब्धि यह है कि जो मुद्दे थे, चाहे वो बच्चों के भविष्य का मुद्दा रहा हो, विधानसभा में सबसे अधिक किसी ने अगर याचिका या प्रश्न उठाए तो वो माननीय विधायक देशराज कर्णवाल जी थे। उनके पूरा अगर इतिहास उठाकर देखा जाए, पिछले जो योजना थी, एक बार भी विधानसभा झबरेड़ा का नाम विधानसभा के पटल पर नहीं आया और इस बार उठा के देखे उनका इतिहास है।
डबल इंजन की सरकार में भी उनका नाम नहीं आया, ये तो बड़ी हैरानी की बात है। मैंने तो उपलब्धि पूछी, आपने सड़कों का हाल बताया, एक ही उपलब्धि, लेकिन उन्होंने कहा कि पिछली बार बीएसपी के विधायक की तरह उनसे पूछिए, एक सड़क नहीं बनवा पाए, हमने तो सड़कों का जाल बिछा दिया पूरे झबरेड़ा में।
<clears throat> सबसे पहले तो मैं जे एन टी वी का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने हमें एक अहम मुद्दे पे बात करने का के लिए बुलाया। जहां तक अभी गौड़ साहब ने बताया, भारतीय जनता पार्टी का वो पक्ष रख रहे थे। भारतीय जनता पार्टी आप देख रहे हैं झबरेड़ा विधानसभा की बात नहीं, पूरे देश में अलावा झूठ के इन्होंने दूसरा कोई काम। आपने कहा तीन, तीन चीज बताइए आप, तीन उपलब्धि आप बताइए कि आपने झबरेड़ा विधानसभा में ऐसा कौन सा काम किया।
तीन उपलब्धि
आपकी अपनी सरकार है यहाँ भी और केंद्र में भी, आपने कौन सा ऐसा काम किया है झबरेड़ा में जो पहले से नहीं था और आपने कर दिया हो, वो उस पर कोई संतुष्ट जवाब नहीं दे पाए और ना ही दे पाएंगे।
नहीं, वो तो कह रहे थे हरिदास जी ने भी एक सड़क नहीं बनवाई,
ये, ये उनके कहने से तो कुछ नहीं होगा ना।
तो आप बताइए ना, वो तो कह रहे हैं कि हमने तो इतनी सड़कों का जाल बिछा दिया।
सारी सड़कें जो बनी हुई हैं वो पहले की बनी हुई है, ये फिर इन्होंने नया क्या किया है? या तो ये बताएं वो पहले ही तो है जिन पे हम चल रहे हैं अब तक।
जो, जो हम चल रहे हैं वो सड़कें हमने बनवाई है, बहुजन समाज पार्टी की, के टाइम में बनी है, इन्होंने तो कुछ किया ही नहीं ना। या तो ये फिर जवाब दे कि हमने ये बनवाई। आप अभी कह रहे थे कि सड़क टूटी हुई थी, आप चल के आए हैं, तो वो सड़क इसलिए टूट गई कि वो हमारे टाइम में बनी थी। अगर वो सड़क नहीं बनी हुई होती तो वो टूटी भी ना होती, फिर तो वो नई सड़क होनी चाहिए थी इनकी बनाई हुई। इन्होंने नहीं किया। हमारे टाइम में बहुजन समाज पार्टी के जब यहाँ से हरिदास जी विधायक थे, सारे काम हुए हैं, अच्छे काम हुए हैं सब, ऐसा कुछ नहीं है।
अच्छा, सारे काम हुए आपके होते हुए, लेकिन उन्होंने काम नहीं किए। हरिदास जी कैसे नेता हैं और देशराज जी कैसे नेता हैं?
मेरे हिसाब से तो दोनों ने ही काम नहीं किया। मैं आपको बताऊं, अभी मैं झबरेड़ी से इस तरफ आ रहा था, एक भी रोड कहीं से बनी हुई नहीं है। मैं अकबरपुर झोझा से निकला, इतने इतने गड्ढे हो रहे हैं वहां पे। तो ये किसी दोनों सरकार ने नहीं किया है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, शिक्षा, स्वास्थ्य, इन दोनों पे कोई काम नहीं हुआ है ना आज तक। यहाँ पे एक हॉस्पिटल बना है, इतनी बड़ी जनसंख्या हो गई झबरेड़ा की, आज तक हॉस्पिटल नहीं बना, एक भी हॉस्पिटल नहीं।
एक हॉस्पिटल नहीं,
एक प्राइमरी हेल्थ सेंटर है जो सिर्फ वहां पे एक फार्मासिस्ट रहता है और एक प्राइमरी हेल्थ सेंटर पे एक मेडिकल ऑफिसर और जो एमबीबीएस करा वो रहना बहुत ही अनिवार्य है, जो कि यहाँ पिछले चार साल से नहीं है। एक फार्मासिस्ट है जिनका नाम महेश्वरानंद सती जी है, वो भी आजकल छुट्टी पे रहते हैं। तो जनता का विकास कैसे होगा? किसी
अच्छा, एक हॉस्पिटल नहीं बना पाए विधायक जी, ये कह रहे कि एक हॉस्पिटल नहीं बना,
नहीं, झबरेड़ा में जो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र था उसे सरकार ने सीएससी सेंटर सीएससी बनाया।
वो कह रहे हैं वहां पे डॉक्टर ही नहीं है।
डॉक्टर भी है, सब कुछ है, सारी सुविधाएं वहाँ है।
अच्छा, जिला अस्पताल
जिला अस्पताल में नहीं, जो झबरेड़ा में है, जो सामुदायिक विधायक जी ने उसका उच्चीकरण कराया अभी।
झबरेड़ा में है, विधायक जी ने बनवाया, विधायक जी ने पक्का, ये कह रहे हैं विधायक जी ने बनवाया, आप कह रहे हैं ही नहीं वहां पर,
और जब जो हमारे
भाई साहब, मैं अभी वहीं से आया हूं और वही चेक करके आया हूं, मेरे पास फोटोज भी हैं। वहां पे एक सती जी हैं जो आजकल छुट्टी पे हैं और एक भी डॉक्टर नहीं है पिछले कई जमाने से।
एक भी डॉक्टर नहीं है वहां पर।
देखिए ये क्या कह रहे हैं इसका तो मैं नहीं है, आप भी जाकर वहां देख सकते हैं। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र उसका उच्चीकरण हुआ, प्राथमिक स्वास्थ्य। और जैसे उस्मान भाई कह रहे थे कि पहले सड़कें बनी हुई थी, आप किसी जनता से पूछ लें, जो सड़कें हैं जिसकी आप अभी बात कर रहे हैं, लाठर देवा से झबरेड़ा तक इसका टेंडर हो चुका, निर्माणाधीन है।
जनता से पूछ लूं, आप कह रहे हैं पक्का पूछ लूं जनता से, जनता से पूछ लूं सड़कें बनी है नहीं बनी,
जनता से पूछे ये सड़क, ये, ये सड़क अभी बनी है जो ये है चौड़ीकरण, जनता से पूछे ये सड़क आसफ नगर, आसफ नगर से इकबालपुर तक ये अभी सड़क बनी, चौड़ीकरण हुआ उसका, अच्छा सौंदर्यीकरण हुआ, नाले बने दोनों साइड में।
सड़क बनी है क्या? पब्लिक बताएगी सड़क बनी है क्या? सड़क बनी हुई है क्या? खड़े हुई है, नाम बताइए।
मोहम्मद आमिर।
ये कह रहे हैं सड़कों का जाल बिछाया है विधायक जी ने, बनाई है सड़क या अभी बनी है?
नहीं सर बनाई है। अभी जी अभी बनाई है। जी नहीं पहले नहीं बनी थी।
पहले नहीं बनी थी। अच्छा, पहले नहीं बनी थी सड़क। आपको क्या लगता है कि आखिरकार कौन कौन से मुद्दे हैं इस विधानसभा सीट के?
मुद्दे तो देखो, शिक्षा, स्वास्थ्य जो जिन पे ज़्यादातर काम करना चाहिए, अभी किसी ने इस चीज़ पे ध्यान नहीं दिया है। और जहाँ तक आम आदमी जो है, नीचा तबका है, उसके बारे में कोई सरकार नहीं सोच रही है, जो कि सोचना चाहिए। अगर देश राज्य शायद काम करते तो जनता उन्हें, आप फील्ड में जाओ, सभी का देश राज्य के बारे में पूछो, तो उनकी राय लो, आपको खुद पता चल जाएगा। और काश में काम करते तो हम भी उन्हें सपोर्ट करते, उन्होंने अब तक काम ही नहीं किया है।
पब्लिक तो कह रही है काम नहीं किया विधायक जी ने, आप कह रहे हैं कि काम किया है।
कुछ लोगों का काम विरोध का रूप में विरोध करना है। मैं मैं ये कह रहा हूँ तो पब्लिक की बात यह है कि आसफ नगर से इकबालपुर तक अभी बनाई, आप देख रहे हो चमा, चमचमाती सड़क है, ये माननीय विधायक जी के टाइम में बनी, भारतीय जनता पार्टी की सरकार में बनी।
आप ही कह रहे थे मुझे कि पब्लिक से पूछ लो, मैं पब्लिक से पूछ के आया।
और जोन से की बात कर रहे हैं, आजाद नगर से लेकर लाठर देवा तक उनके उन्होंने बनवाई, जो आजादी से पहले और आजादी के बाद भी नहीं बनी थी। पनियाला से लेकर बलेलपुर और बलेलपुर से पाडलीगंधा, पाडलीगंधा से इकबालपुर तक
ये तो सड़कें ही गिनवा रहे हैं, आप कह रहे कुछ बना नहीं।
अब देखिए ऐसा है जी, मेरी बात सुनिए, जो भी गौड़ साहब कह रहे हैं वो तो आपको भी पता है, बहुत सारी चीजें आप, मैं खुद कह रहा हूँ, आप भ्रमण कर लीजिए ना झबरेड़ा विधानसभा, खुद खुद घूम के देख लीजिए, है कुछ काम तो कुछ बैठेंगे तो कुछ ना कुछ तो करेंगे ना। लेकिन मुझे ये बताइए, इतनी बड़ी पार्टी केंद्र में सरकार चला रही है।
शिक्षा के क्षेत्र में कह रहे हैं, शिक्षा के क्षेत्र में क्या कुछ हुआ है यहाँ पर?
पढ़ाई का दो साल का पैसा नहीं दिया तब तक सत्रह अठारह का एक सौ एक सौ अस्सी करोड़ रुपया मिल वाले बकाया इस सरकार ने इस सरकार ने अब तक नहीं दिवाया वो।
दो साल का पैसा नहीं मिला, बकाया है, किसानों का बकाया है,
किसानों का एक सौ अस्सी करोड़ रुपया।
180 करोड़ रुपए बकाया किसानों का, दिलवाया नहीं आपने।
जहां तक गन्ना भुगतान की बात है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने पर अभी आ, सारा भुगतान सरकार द्वारा कराया जा रहा है। और जिस भुगतान की बात कर रहे हैं सत्रह अट्ठारह की, वो भुगतान कुछ किसान मेरे भाई हाँ हाई कोर्ट चले गए थे, इसलिए कोर्ट में विचारा।
अच्छा, आप भी कह रहे हैं कि कुछ किसान, कुछ किसान, अच्छा अच्छा इधर आओ ना आप, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, आइए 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 आइए, ये तो हम आप ही के लिए मंच लेकर आए हैं। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि कुछ किसान है उनका बकाया बाकी है, लेकिन
एक रुपया एक किसान एक किसान का नहीं दिया जी एक किसान का एक सौ एक सौ अस्सी करोड़ रुपया भाली बकाया।
एक किसान
देखिए जो जो सत्रह अट्ठारह की बात हो रही है, कुछ किसान उस भुगतान को लेकर हाई कोर्ट चले गए थे, मामला कोर्ट में विचाराधीन है।
180 करोड़ बकाया है।
उसके बाद भी सरकार का प्रयास है, पिछले साल का संपूर्ण भुगतान कर चुकी कर चुकी करवा चुकी सरकार, और जो सत्र चल रहा है इसमें अभी चले हुए
अच्छा, आप लोग जानते हैं जैसे 14 दिन में इनको भुगतान करना होता है, 14 दिन में भुगतान करना होता है, आपको मालूम है, ये नियम है, ये नियम है। कभी मिला 14 दिन में भुगतान?
आज तक मिला नहीं चौदह दिन में जी।
आप तो 2 साल का बकाया है।
किसानों के पैसे को तो एक रुपए का ब्याज नहीं मिलता दम देसी, चौदह दिन का तो कहाँ बात कर रहे हैं आप, वो छह महीने में मिल जाए वही बढ़िया बात है।
अच्छा, बकाया भी नहीं मिलता ना, ब्याज तो छोड़िए।
बकाया कहाँ? आप एक बात सुनिए सर, आप कह रहे कि चौदह दिन में पैसा मिलता है, चौदह दिन की बात छोड़िए आप, हमारा पैसा एक महीना।
नहीं नहीं, मैं तो जानता हूँ 14 दिन में क्या, 14 महीने में नहीं मिलता,
हाँ जी। और एक चीज और सुनिए, जो सोसाइटी अगर हम हैरो लेन चल जा, टीलर लेन चल जा, जंदरा लेन चल जा या कुछ भी लेन चल जा, उस पर ब्याज उसी दिन से चालू हो जाएगा। और जो हमारा रुका है पैसा, मान लीजिए आज हमने गन्ने की बुग्गी घेर दी, उस पर उस दिन से ब्याज चालू क्यों नहीं होता, आप बताइए।
क्यों नहीं चालू होता? और बकाया भुगतान, आप गारंटी ले रहे हैं चौदह दिन के भीतर, लेकिन यहाँ तो ये कह रहे हैं कि चौदह महीनों से दो दो साल का बकाया है।
देखिए, मैं इतना कह सकता हूं, भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद जो स्थिति पहले कांग्रेस के टाइम में मिल की थी, जो भुगतान में दिक्कतें थी, उसको दूर करने का काम किया है। और ये पहली सरकार है जिसने uttar pradesh से ज्यादा गन्ने का अभी मूल्य घोषित किया है। तीन सौ पचपन यहाँ से घोषित किया गया है, तीन सौ पैंतालीस और तीन
चार साल पहले आपने कितना घोषित किया था? चार साल पहले कितना गन्ने का भुगतान घोषित किया था आपने? चार साल में कितना किया? समर्थन मूल्य बढ़ाया था आपने?
मैं इतना कह सकता हूं कि गन्ने का जो मूल्य घोषित किया गया है वो uttar pradesh से भी अधिक है। पहले जब यहाँ पर सरकार कांग्रेस की थी, लोग ये मांग करते थे कि मैं uttar pradesh से ज्यादा भुगतान दिया, मूल्य दिया जा, लेकिन भाजपा की सरकार ने हरियाणा से भी ज्यादा दिया था और इस बार जो मूल्य घोषित किया गया है वो उत्तर
चार साल पहले आपका कितना था? लेकिन यहाँ पर क्या गन्ना किसान वाकई मुद्दा है?
बिल्कुल, बहुत बड़ा मुद्दा है, बहुत बड़ा मुद्दा है।
बहुत बड़ा मुद्दा है।
आप देखिए, मैं वही चीज कहना चाह रहा हूँ।
आपने क्या किया था अपने शासन?
हम
हरिदास तो खुद हरीश रावत जी के साथ थे, थे ना, तो उन्होंने क्या किया?
बिल्कुल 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 प्रयास किया है, लेकिन पूरा मैनेजमेंट ही खराब है। पूरा मैनेजमेंट ही खराब था तो एक अकेला विधायक लड़ाई नहीं लड़ सकता। हमारा हमारे पास उतना कुछ नहीं था।
अच्छा, तो मतलब आप सदन के भीतर थे, हरीश रावत के साथ थे, समर्थन की सरकार थी, फिर भी आप कुछ नहीं कर पाए।
नहीं, लड़ाई तो लड़ी है ना, लड़ाई जो आज भारतीय जनता पार्टी नहीं कर पा रही, ये सोचने वाली बात
कौन सी लड़ाई लड़ी आपने? तो सिर्फ मंत्री बनने की लड़ाई लड़ी। आपने पीडीएफ का हिस्सा बनके मंत्री बनने की लड़ाई लड़ी। आप मंत्री बनते तो फिर आप कहते कि हम सत्ता के लिए विकास करेंगे, क्षेत्र का विकास करेंगे। आप तो मंत्री के लिए लड़ाई लड़ रहे थे।
है। भाई साहब, ऐसा नहीं है, ये कहने वाली बात है। पीडीएफ के रूप में हम सरकार में साझेदारी जरूर थी हमारी, लेकिन हम उतनी पावर में नहीं थे कि हम मुख्यमंत्री का कलम पकड़ करके ये कह दे कि आप गन्ने की पेमेंट।
अच्छा, मुख्यमंत्री को डराते जरूर थे कि सत्ता से गिरा देंगे, लेकिन सत्ता में विकास के लिए नहीं, मंत्री बनने के लिए लड़ाई लड़ेंगे। लेकिन क्या गन्ना किसान मुद्दा है कि नहीं?
बहुत बड़ा मुद्दा है। अगर यहाँ की करंट सरकार या पुरानी सरकार अगर धरने बैठ जाती तो सरकार को चौदह दिन के अंदर, मिल वालों को चौदह दिन के अंदर पैसे देने पड़ते।
ये धरने पर भी नहीं बैठे।
बिल्कुल हमने धरने दिए हैं जी।
कहाँ दिया धरना आपने?
धरना ऐसा नहीं होता, हमने धरने बैठे थे अन्ना हजारे के साथ और हमने लोकपाल बिल पास करवाया था वहां पे। ऐसा धरना होता है और यहाँ पे लोकल लोगों के साथ बैठना होता है। ये नहीं कि दो दिन में अंदर गए और वहां से पैसे ले आए और फिर धरना कैंसिल कर दिया। ऐसा किया है इन्होंने, इसी वजह से अब तक सेम सिचुएशन है और ये अब तक बदला नहीं है और ना ही बदलेगा।
अच्छा जी, ये कह रहे हैं कि पैसे खाए आप लोग।
देखिए, ये तो बेबुनियाद चीजें हैं, इनका तो कोई चित्त है नहीं, ना इनका कोई यहाँ पे वजूद है। ये लोग बात कर रहे हैं, जमीनी बात तो करते हैं, हवा में ये लोग बात कर रहे हैं। जिस चीज का कोई आपके पास एलिगेशन लगाने का कोई प्रूफ हो या तो जब समझ में आता है। हम कह रहे हैं कि हमने इस लड़ाई को लड़ा, हमने मील के गेट के सामने लोगों को, किसानों के साथ खड़े होकर के, मेरे पास वीडियोज हैं, मैं आपको दिखा सकता हूँ। हमने कहा है कि आप जो है गन्ने की
नहीं नहीं, आप बोलिए कहाँ है वीडियो, मैं देखना चाहता हूँ। देखना चाहते हैं आप लोग? देखना चाहते हैं आप लोग? बिल्कुल देखना चाहते हैं, देखना चाहती है पब्लिक।
हाँ बिल्कुल देखना चाहेंगे।
वीडियो दिखाइए। नहीं नहीं, सेंड मत करिए, आप मंगवाइए, आप मंगवाइए, कार्यक्रम चल रहा है, आप मंगवाइए, मैं देख लेंगे, हम देखेंगे, हम वीडियो देखेंगे। देखना वीडियो,
बिल्कुल पक्के।
सब झूठ है। आइए खड़े होइए ना, नाम बताइए।
ये सरकार की चाबी थी, इनके हाथ में पैसा कमाया इन लोगों ने। हरिदास जी को यूज किया, सरवत करीम जी को यूज किया, हरीश रावत जी बैठे रहे इनके पैसे लेके और कुछ नहीं। भाजपा बहुत अच्छा काम कर रही है, सीट पर कोई दिक्कत नहीं, बहुत काम हो रहा है हमारे गांव में से ज्यादा काम कहीं नहीं होने का जी।
अच्छा जी, आ, ओके। आपकी
कहूँ सरकार भाजपा की बहुत अच्छी आई, किसानों को पैसा दिया, कभी किस पहली सरकार ने दिया। और रही गन्ना भुगतान की बात, गन्ना भुगतान की तो के बीस परसेंट गन्ना जाता काश्तकार का, वहाँ अस्सी परसेंट लोग गरीब हो, अस्सी परसेंट लोग खर्चा और कहाँ चलाओगे सरकार, इतना पैसा लगा रही जगह जगह, नाले बनवाए यहाँ पता नहीं करोड़ों रुपए, ये सड़क बनवाए यहाँ पता नहीं अरबों खरबों रुपए के।
तो फिर ये कौन है जो गन्ने भुगतान की बात कर रहा है? ये कौन है?
क्या मतलब गरीब आदमी।
180 करोड़ रुपए अभी भी बकाया है, अभी 180 करोड़ रुपए बकाया है फिलहाल भी। क्या सरकार जो है उस मिल वाले के हाथ के नीचे की है जो उससे पैसे नहीं ले सकते? नहीं तो किसी आम आदमी को मुझे दे दो अभी मुख्यमंत्री का चार्ज, और तीन दिन के अंदर अगर मिल वाले से पैसे नहीं लेके दिखाए तो मेरा नाम बदल दूंगा मैं अपना। तीन दिन के अंदर।
तीन दिन में ये कह रहे हैं कि पैसे दिलवा देते हम अगर मुख्यमंत्री होते तो।
किसी बात को कहना अलग चीज है, उसे करना अलग चीज है। मैं इतने दावे के साथ कह सकता हूं, भारतीय जनता पार्टी सरकार में जितना अच्छा भुगतान, समय से भुगतान, पिछले साल का कोई बकाया नहीं, नया सत्र चालू हो गया, भुगतान मिलना किसानों को शुरू हो गया। और मैं फिर दोबारा से कह रहा हूं कि हमारे लोकप्रिय विधायक आदरणीय देशराज कर्णवाल जी ने इस विधानसभा में जितना काम किया, Uttarakhand की सत्तर विधानसभा में इतना कार्य नहीं हुआ।
अच्छा, विकास की गंगा बहा दी आपने, विकास की गंगा।
मैं गंगा की बात कर रहा हूं, ये वास्तव में विकास पुरुष है। मैं दावे के साथ कह सकता हूं, एक भी सामने का जितना विकास कार्य माननीय विधायक देशराज कर्णवाल जी ने किया, जो
अच्छा, मैंने सुना था किसान आंदोलन, किसान आंदोलन क्या मुद्दा है? क्या किसान आंदोलन जो है, क्या वो मुद्दा है? किसान आंदोलन
बिल्कुल बड़ा मुद्दा है सर, किस, किसान आंदोलन बड़ा मुद्दा है, इसमें कोई शक नहीं है।
है बड़ा मुद्दा, समाप्त हो गया किसान आंदोलन?
मैं एक चीज और कह रहा था, आप मेरी बात पूरी
नहीं, मैंने तो सुना था कि देशराज जी ने कुछ कहा था किसानों को लेकर, कुछ कहा था क्या? वो चील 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 चील, कुछ चील चील कहा था उन्होंने।
का क्या तात्पर्य था, उसी टाइम उन्होंने उसकी माफी मांगी थी, और लेकिन किसानों के मुद्दे के लिए उन्होंने, देखिए एक बात, वो क्या, मैं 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 नहीं, मेरी बात सुन, वो पहले भी किसान हितैषी थे, उन्होंने किसान के मुद्दे को, चाहे वो धरने की बात हो,
आपने माफी मांगी थी चील वाली बात, दोबारा से बोल दीजिए, लोग गलत सोचते हैं वो। आप, आप एक बार खड़े होकर बोल दीजिए, खड़े होकर। नहीं, वो चील वाली बात की कर रहा हूं, आप माफी मांग रहे हो उसके लिए।
मैं उन्होंने उसी टाइम सार्वजनिक रूप से कहा था कि अगर मेरे से कोई गलत बात जज्बात में या किसी उसमें, उनका परिप्रेक्ष्य दूसरा था, उन्होंने सार्वजनिक रूप से खेद प्रकट किया था, क्षमा
अच्छा, मतलब किसानों को तो नहीं बोला था ना आप?
किसानों के लिए ना, वो किसानों के लिए पहले कोई गलत बात बोलते थे ना आगे, वो किसान हितैषी थे पहले भी, मैंने ये कहा हूं कि किसानों के मुद्दे को लेकर चाहे वो संसद रही हो, अपनी सरकार के होने के बावजूद भी विधानसभा में
अच्छा, किसान, किसान आंदोलन ये कह रहे खत्म हो गया, किसान आंदोलन खत्म हो गया, अब कोई मुद्दा नहीं है। लेकिन क्या वाकई में किसान आंदोलन मुद्दा है या फिर नहीं?
बहुत बड़ा मुद्दा है किसान।
बहुत बड़ा मुद्दा है।
बहुत बड़ा मुद्दा है किसान आंदोलन तो, क्योंकि जब किसान आंदोलन स्टार्ट हुआ था तब भी मोदी जी ने ये कहा था क्या मास्टर स्ट्रोक लगाया है, सब किसानों को एक बार ला दिया, जब खत्म कर दिया खुद ही बिल वो कर दिया कैंसिल, तो खुद भी मास्टर स्ट्रोक कह दिया। तो ये सब राजनीति है। किसान आंदोलन बहुत बड़ा मुद्दा है और उनको बाकायदा टाइम पे उनके पैसे मिलने चाहिए।
जानना चाह रहा हूं कि शिक्षा के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में कोई मुझे बता सकता है क्या हुआ?
कुछ नहीं है जी इन दोनों पार्टियों के यहाँ, सिवा झूठ के कुछ नहीं है। नारायण दत्त तिवारी के टाइम में यहाँ से विकास हुआ, समझे जी, उसके बाद में कोई विकास नहीं हुआ। दोनों पार्टी झूठ बोलती है यहाँ से। झबरेड़ा विधानसभा को इन्होंने खंडर बना दिया।
खंडर बना दिया, वो तो कह रहे हैं कि विकास हुआ है, सड़कों का जाल,
विकास हुआ, हम घूम पता ना, हम घूम रहे हैं पूरे क्षेत्र में।
किस बिजली का,
बिजली का, बिजली में लूट मचाई खूब दबा के, खूब दबा के लूट मचा रखी।
जम के लूट मची हुई है, बिजली में लूट मची हुई है क्या? लूट मची हुई है बिजली में।
फीडर भी दिए ना, फीडर हाँ यहाँ काम करे सही, जमीन, जमीन तक कितने
तो दी ना, गांव ने जमीन भी तो दी फीडर के लिए।
जमीन की बात नहीं, फीडर दिए पैसे दिए, काम सही हो रहा, लाइट नहीं आ रही
ये ज-, ये जो रात दिन छापेमारी हो, अवैध वसूली हो रही, ये, ये, ये भाजपा की देन है। ये, ये भाजपा चोरी को रोक रहे हैं।
नहीं तो चोरी को रोक रहे ना, मैं चोरी क्यों करेगा चोरी को रोक, चोरी तो रोकेंगे।
उनका इंसान जब, जब आप महंगी चीज प्रोवाइड करोगे तभी तो वो चोरी करेगा। अब सिलेंडर नौ सौ रुपए का हो गया, महंगाई पे कोई बात नहीं कर रहा। पेट्रोल सरकार जो है वो बिजनेसमैन हो चुकी है। आप रोड टैक्स दो, आप स-, अ, टोल टैक्स दो, उसके बाद में आप पेट्रोल में भी टैक्स दो, आप टैक्स दे दे रोड बनवाओ और फिर कह रहे हैं कि हम आपको रोड दे रहे हैं बना के।
नहीं, शिक्षा के क्षेत्र में क्या हुआ है अजीम, आप बताइए, शिक्षा के क्षेत्र में कुछ हुआ है क्या झबरेड़ा में? और सबसे बड़ा मुद्दा क्या झबरेड़ा का?
देखिए तिलक जी, आपको बताऊं कि पांच साल से बीजेपी की सरकार में कुछ नहीं हुआ, सिर्फ मुख्यमंत्री बदले गए तीन तीन। पहले मुख्यमंत्री क्यों गए, उनकी सीबीआई जांच क्यों हुई? भ्रष्टाचार में टोटल भ्रष्टाचार किया उन्होंने। दूसरे फिर आए, उन्हें कुछ पता ही नहीं था। तीसरे अब लाए। और जहां तक कि देशराज कर्णवाल जी का सवाल है, इन्हें बोलने की तमीज नहीं है। ये कभी मीडिया को कुत्ता बता देते हैं, कभी आम आदमी को भौं भौं कर कुछ भी बोल देते हैं। इनका टिकट भी खुद नहीं, इनके जनप्रतिनिधि बैठे हुए हैं यहाँ पे, इनके प्रतिनिधि जो भाजपा के हैं, इनसे पता कर लिए कि देशराज कर्णवाल जी का टिकट हो रहा है या नहीं हो रहा है।
अच्छा, ये तो कह रहे हैं कि टिकट ही नहीं हो रहा, टिकट कंफर्म है कि नहीं इस बार विधायक जी का?
देखिए, टिकट ना तो उनके हाथ में ना मेरे हाथ में। आंतरिक सर्वे के पर, आधार पर भारतीय
अच्छा, ये सर्वे को लेकर अफवाहें फैलाई जा रही है कि विधायक जी का टिकट भी नहीं हो रहा इस बार तो।
जनता ना टिकट ये करने वाले ना मैं करने वाला। भारतीय जनता पार्टी आंतरिक सर्वे के आधार पर टिकट करती है और सर्वे के आधार पर टिकट देगी। और मैं कहता हूं कि ऐसा जनप्रतिनिधि इस क्षेत्र को अब तक मिला ही नहीं।
अच्छा, वो तो कह रहे हैं ऐसा जनप्रतिनिधि मिला नहीं, और आप कह रहे हैं कि कुछ हुआ नहीं। जरा खड़े होकर बताइए मुझे कि आखिरकार आपकी नजर में देश कर्णवाल जो है, क्या उन्होंने वाकई कुछ नहीं किया पूरी विधानसभा में?
सही कह रहे हैं भाई साहब, ऐसा जनप्रतिनिधि तो कभी भी नहीं मिला और इन्होंने जितना नाश करके दिया है, मैं कह रहा हूँ हम सारे गांव में घूमे हैं, कोई एक भी गांव में ऐसा नहीं है जो ये कह दे कि हाँ जी कर्णवाल जी ने काम किया है। सारे के सारे गांव में उनके लिए लठ लेके खड़े हैं लोग, कभी कुछ कह रहे हैं कभी कुछ कह रहे हैं, कोई ऐसा गांव नहीं है जहां पे विकास हुआ है।
लठ लेकर लोग खड़े कह रहे हैं।
देखिए, मैंने पहले कहा था विरोध के लिए विरोध करना अलग बात है, लेकिन जब अगर कोई ये कह रहा कि विकास नहीं हुआ, मैं अगर गिनवाने लगूं, मैंने पहले कहा कोई क्षेत्र कोई गांव ऐसा नहीं है जो विकास से अछूता हो।
अच्छा, विधायक जी ने विधायक विधायक निधि तो खर्च की होगी ना? विधायक निधि खर्च की है कि नहीं की?
विधायक निधि
विधायक निधि अगर खर्च किया तो कितनी खर्च की है उन्होंने अपने क्षेत्र में, कितनी विधायक निधि खर्च?
विधायक निधि भी विधायक निधि भी खर्च की, राज्य सरकार से भी पैसा अलग से स्पेशल लेगा। एक मेरे गांव में पड़ोस का गांव है जिसमें सांप्रदायिक सौहार्द बनाए रखते हुए, जैसे मैंने पहले कहा था, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, एक भी नॉन मुस्लिम वोटर नहीं है वहां, टोटल मुस्लिम आबादी है वहां भी साढ़े तीन करोड़ रुपए हरजोली झोजा बीच में नहीं भाई, हरजोली झोजा में, चाहे वो अकबरपुर फाजलपुर से हरजोली झोजा को जोड़ना हो, हरजोली से जोड़ के नगले को जोड़ना हो।
तो आप ये कह रहे हैं कि हमने नहीं किया, ये कह रहे भेदभाव नहीं किया।
सत्तर में से किस वालों को टिकट दिया आपने?
सत्तर में से कितने मुसलमानों को टिकट दिया, ये पूछ रहे, बड़ा सवाल पूछ लिया।
देखिए देखिए, टिकट देना जीत पर आधारित होता है। पार्टी, मैं मैं, मैं ये नहीं कह रहा हूं, आंतरिक सर्वे के आधार पर जितना मजबूत होगा।
तो मतलब ये जिताऊ नहीं है।
पार्टी ने 2012 के चुनाव में कलीम अंसारी जी को मंगलौर से चुनाव लड़ा था। अगर मैं टिकट की दावेदारी करूंगा और ये लगता है पार्टी को कि ये पार्टी अच्छा फेस कर सकते हैं, तो पार्टी मुझ पे भी ये कैसे कई प्रमाण है। एक मछुआरे के घर पैदा होने वाले व्यक्ति को जो मिसाइल मैन थे, भारतीय जनता पार्टी ने इस देश का राष्ट्रपति बनाया। अनुसूचित जो समाज से ताल्लुक रखते हैं उन्होंने
भाई साहब, भारतीय जनता पार्टी ने राष्ट्रपति बना दिया, राष्ट्रपति भारतीय जनता पार्टी थोड़ा ना बनाएगी। भारतीय ज... ओके ओके, लेकिन लेकिन सुनने में आ रहा है उस्मान जी एक सेकंड, अब सुनने में आ रहा है कि हरिदास जी चुनाव नहीं लड़ने जा रहे, क्या ये सच है?
हाँ, माननीय बहन जी ने आदित्य ब्रिजवाल जी हैं, उनके जो पुत्र हैं, उनको आशीर्वाद दिया।
अच्छा, तो मतलब परिवारवाद यहां भी आ गया क्या?
नहीं, वो थोड़ा उनकी सेहत उस अभी इस लायक नहीं है कि वो जनसेवा कर सकें, इसलिए जो है ना युवा को प्राथमिकता दी जा रही है पार्टी के अंदर।
इसलिए जो है पुत्र के लिए कर रहे हैं। अच्छा, युवाओं को प्राथमिकता दी।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
कुछ विजन है आप लोगों का झबरेड़ा को लेकर? आपने पहले भी विधायक रहे, कुछ विजन है? फिर मैं उसके बाद सबसे नंबर लूंगा विधायक को लेकर, जो मौजूदा विधायक है उसका रिपोर्ट कार्ड तैयार करेंगे यहीं पर ही। आप लोगों की नजर में विधायक फेल है या पास है, आप खुद बताइएगा, मैं आप लोगों के पास आऊंगा, आऊंगा आऊंगा आप लोगों के पास, लेकिन पहले जल्दी से मुद्दों के आधार पे कुछ विजन है अब इस बार आपका?
जी बिल्कुल बिल्कुल मुद्दे हैं हमारे पास। पहली तो यही है कि जो लोगों ने उठाए हैं ये मुद्दे हमने नोट कर रखे हैं कि किसानों के साथ जो उत्पीड़न हो रहा है, सबसे पहले तो उसकी लड़ाई लड़ी जाएगी। दूसरी बात, युवाओं के लिए यहाँ खेल के मैदान का कोई नहीं है, उन चीज़ों को ध्यान में रखा जाएगा। एक मिनी ग्राउंड बनाया जाएगा बच्चों के खेलने के लिए, जिससे हमारा टैलेंट जो है स्पोर्ट्स में भी झबरेड़ा विधानसभा अपने आप को स्थापित कर सके। और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो भारतीय जनता पार्टी में भ्रष्टाचार चल रहा है, उन चीज़ों पे काम करेंगे। हमारे जो गांव के अंदर जो प्राथमिक स्कूल हैं, उनके अंदर आज दो बच्चे भी जाने को तैयार नहीं है।
जब तक सत्ता में है तब कुछ नहीं किया, आप सत्ता में नहीं है तो सब कुछ करेंगे सत्ता में आने के लिए। ओके उस्मान साहब, अब मैं एक महत्वपूर्ण सवाल लेकर आ रहा हूं आप लोगों के पास। हम जिसका जिक्र कर रहे थे वो गन्ना, बिश्ती गन्ना दिखाइए जरा। ये गन्ने का क्षेत्र है और गन्ना बहुल क्षेत्र माना जाता है, और जिसको लेकर यहाँ पर एक अहम मुद्दा माना जा रहा है कि किसान जो है वो गन्ने की लड़ाई लड़ रहे हैं। लेकिन यहाँ पर मसला ये भी है, एक तरफ गन्ना और दूसरी तरफ जिन्ना, लेकिन ये सियासत की लड़ाई में गन्ना और जिन्ने का मसला नहीं है, मसला सीधे तौर पर किसानों के हक हकूक का है और उसके मान और सम्मान से भी जुड़ा है। लेकिन अब मैं बात करूंगा विधायक जी के रिपोर्ट कार्ड की। हम सब विधायक जी का रिपोर्ट कार्ड यहीं तैयार कर लेते हैं। हम विधायक जी को 10 में से कितने नंबर देंगे वो आप तय करेंगे, मैं आपके पास आऊंगा, एक एक करके हाथ उठा लीजिएगा। लेकिन पहले आप बताइए विधायक जी को कितने नंबर देंगे 10 में से?
मैं तो दस में से दस दूंगा। मेरी नजरों में तो उन्होंने हर उस मुद्दे को छुआ है और उस मुद्दे पर काम किया जो जनता के हित का हो सकता था।
10 में से 10 10 में से 10, 10 में से 10।
झबरेड़ा के दस में से दस,
उस्मान जी 10 में से कितने?
Zero zero zero.
खड़े होके बताइए, पब्लिक को बताइए, 10 में से कितने?
Zero sir, zero.
Zero number.
Nothing, nothing, बिल्कुल नहीं है, नथिंग नथिंग, नहीं कर पाए कुछ।
एक नंबर भी एक नंबर
लोगों के विश्वास पे बिल्कुल कायम रहे, लोगों की बेइज्जती की है मीडिया से लगा के किसानों तक, अलावा बेइज्जती के कुछ नहीं किया उन्होंने।
अच्छा, एक नंबर भी नहीं दे रहे। आप कितने नंबर देंगे जनाब? यार
मैं तो माइनस वन दूंगा, जो करंटली स्टैब्लिश था वो भी खत्म कर दिया बीजेपी की सरकार ने यहाँ पे।
माइनस वन, पास तो कर दीजिए ग्रेस मार्क्स तो
माइनस वन ना, उन्होंने काम ही नहीं किया ना पास करना, ग्रेस मार्क्स भी नहीं मिलेगा, ये तो जीरो से भी खत्म है। इन्होंने कुछ नहीं किया क्षेत्र में और ना ये कुछ कर पाएंगे। इस बार परिवर्तन की ज-, परिवर्तन चाहिए इस बार जनता को, डेवलपमेंट चाहिए जनता को, और वो हम देंगे, हम बताएंगे इनको विधायक कैसे होती है।
चलिए मैं पब्लिक से पूछ लेता हूं, आप लोग तो विरोधी हैं, आप लोग तो विरोधी हैं, लेकिन मैं पब्लिक से पूछूंगा। शुरुआत कहां से करूं? 10 में से कितने नंबर देंगे विधायक जी को?
ग्यारह जी।
11 नंबर।
जी।
10 में से 11,
बेहतरीन विधायक, हमारे क्षेत्र का सबसे अच्छा विधायक।
सबसे अच्छा। 10 में से 11 नंबर। आप कितने देंगे 10 में से?
बारह।
10 में से 12 नंबर।
बारह।
क्यों?
जीरो से भी नीचे, जीरो से भी नीचे, और कुछ नहीं करा ना जहाँ जा।
आ, आप क्या सोचते हैं कितने नंबर 10 में से?
दस में से दस।
10 में से 10। अच्छा, आप कितने नंबर देंगे?
जीरो जी, जीरो बिल्कुल जीरो, जीरो बिल्कुल हाँ जी, जीरो जीरो
जीरो नंबर देंगे। आप कितने देंगे?
जीरो
बिल्कुल जीरो, जीरो बिल्कुल जीरो,
जीरो 10 में से 12 नंबर देंगे।
नंबर देंगे दस में बारह, बारह
10 में से 12, 10 में से 0, 10 में से 12, अलग अलग समर्थक, अलग अलग राय है।
सबसे पूछना है आपको कि दस में से कितने हैं? जीरो से भी नीचे जो माइनस होता है वो है हमारे लिए।
10 में से 0, 10 में से 2, थोड़ा सा
दस में से दो, विकास कराया सड़क का, दो नंबर का है बस, बाकी आठ फैल है।
10 में से
दस में से दस नंबर दे के ये प्रतिनिधि बैठे इनसे पूछ लो कि भाजपा टिकट दे देगी या नहीं दोबारा उन्हें, ये तो पता कर लो।
अरे ये बड़ी दिक्कत है, यानी यानी वो कह रहे हैं कि 10 में से 10 नंबर दे देंगे, विधायक जी का टिकट कंफर्म है या फिर नहीं है, ये बता दीजिए।
इन्हें इस बात की चिंता क्यों हो रही है कि टिकट मिलेगा नहीं मिलेगा? चिंता उस व्यक्ति को होनी चाहिए जो टिकट की लाइन में, उन्हें तो चिंता इस बात की है नहीं, क्योंकि उन्होंने, उन्हें पूरा विश्वास है कि जब उन्होंने काम किया तो काम के आधार पर भारतीय जनता पार्टी टिकट उन्हें देगी, आंतरिक सर्वे के आधार पर टिकट देगी। इन्हें चिंता जिन लोगों को, जिस व्यक्ति का, जिस विधायक का टिकट होना, उन्हें कोई चिंता नहीं, चिंता दूसरे व्यक्तियों को हो।
अच्छा, जिनको चिंता है जी बोलिए, जल्दी बोलिए।
मैं ये कहना चाह रहा हूँ, चार साल से पांचवा साल वो लग रहा है, जब खाना खत्म हो गया, आप खाने के टाइम पे क्यों आ करो बाद में, कहाँ से मिलेगा आपको? चार साल पहले क्यों नहीं आते आप?
4 साल पहले नहीं आए।
भाई क्यों नहीं, कौन आया बताओ, किन कौन मीडिया और कौन पूछ रहा है यहाँ से? हैं?
नहीं, बिल्कुल सही कह रहे हैं।
तो ये तो ये तो पब्लिक खड़ी है भाई, आप मुझे अच्छा कह रहे हैं, मैं आपको बुरा कह रहा हूँ, ये बात नहीं हो करती है। ये आप पहले इस चीज को तो पहले देखना चाहिए आपको।
जी, जी, बिल, बिल्कुल ना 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 बिल्कुल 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 सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सम्मान के साथ। ताली बजा दीजिए इनके लिए भी, ताली बजा दीजिए। बहुत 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 शुक्रिया। आइए बैठिए बैठिए बैठिए। यहाँ यहाँ मसला सीधे तौर पर विकास का है और 10 में से किसी ने 0, किसी ने 2, किसी ने 4, किसी ने 5 नंबर दिए, लेकिन यह झबरेड़ा की विधानसभा है, झबरेड़ा के मुद्दे हैं और झबरेड़ा की विधानसभा के मुद्दे संकेत दे रहे हैं कि इस बार कुछ ना कुछ नया होने वाला है। लेकिन नया क्या होगा अब ये जनता खुद तय करेगी। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, आप इस कार्यक्रम का हिस्सा बने, बहुत बहुत शुक्रिया। आप सभी का भी बहुत बहुत शुक्रिया। अगली बार होगी एक नई विधानसभा सीट पर मुलाकात, मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय Uttarakhand.